Bihar विधानमंडल का बजट सत्र चल रहा है। आज चौथे दिन विधान परिषद की कार्रवाई शुरू होने से पहले RJD के विधान पार्षदों ने पोर्टिको में जमकर नारेबाजी की और सत्ता पक्ष के लोगों पर सदन में धमकी देने का आरोप लगाया है। Bihar विधान परिषद में आज RJD के सदस्यों ने जमकर हंगामा किया। राबड़ी देवी के नेतृत्व में सदस्यों ने नारेबाजी करते हुए आरोप लगाया है कि सदन के अंदर सत्ता पक्ष के सदस्य लगातार विपक्षी सदस्यों को धमकी दे रहे हैं। यहाँ तक कि मुख्यमंत्री भी लगातार विपक्षी सदस्यों को धमकी दे रहे हैं और कह रहे हैं कि सभी मामलों की जाँच होगी। Bihar विधान परिषद के RJD सुनील कुमार सिंह ने साफ साफ कहा है, जिस तरह का आचरण सदन में अंदर सत्ता पक्ष के सदस्यों का हो रहा है, वो कहीं से भी ठीक नहीं है। सुनील कुमार सिंह ने कहा कि सरकार विपक्षी सदस्यों के साथ गलत आचरण कर रही है, जो कि उचित नहीं है। उन्होंने मुख्यमंत्री पर आरोप लगाया है कि वो समाजवादी विचारधारा का चोला ओढ़कर पूरे Bihar में भ्रष्टाचार कर रहे हैं। उन्होंने आरोप ये भी लगाया कि पूरे Bihar में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है और नीतीश कुमार इसको लेकर कुछ नहीं कहते हैं। यहाँ तक कि लोग कोई भी सरकारी कागज बनाने जाते हैं तो घूस देना ही होता है। आज कोई आदमी नगर अगर मृत्यु प्रमाण पत्र भी बनवाता है तो उन्हें हजार रुपए घूस के रूप में देना पड़ता है। कोई भी सरकारी कागज बनाने के लिए पैसा देना पड़ता है। सदन के अंदर सत्ता पक्ष के सदस्य लगातार विपक्षी सदस्यों को धमकी दे रहे हैं, ये कहीं से भी उचित नहीं है। आगे उन्होंने कहा कि Bihar में दाखिल खारिज अगर करवाना है तो पांच हजार रुपए से कम में काम नहीं होता है। जिस तरह की स्थिति Bihar में बनी हुई है उसका जिम्मेदार कौन है? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इस मामले पर भी जवाब देना होगा कि आखिर Bihar में भ्रष्टाचार किस तरह से फल फूल रहा है। वो मुख्यमंत्री के हैसियत से इसे रोकने में नाकाम साबित हो रहे हैं और उल्टा विपक्षी सदस्यों को भ्रष्टाचारी कह रहे हैं, जो कि कहीं से भी उचित नहीं है। सरकार को इसका जवाब सदन में देना होगा।